जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। अगर हम लोग कानूनी दाव पेचों की बात करें तो हमारे देश में धर्म बदलना कोई गुनाह नहीं है। मतलब कि यदि कोई व्यक्ति अपना धर्म बदलकर दूसरे धर्म को फॉलो करना चाहता है तो उसके लिए वो आज़ाद है। बस टर्म्स एंड कंडीशंस ये हैं कि कोई भी उसको किसी प्रकार का दबाव ना डाले या उसको इन्फ्लुएंस ना करे। अगर वो खुद की मर्जी से पूरे होशो हवास में धर्म बदलना चाहता है तो इसके लिए वो आज़ाद होता है। लेकिन मंदसौर से भी एक ऐसी घटना निकलकर सामने आ रही है जिसने कि वाकई में सभी लोगों के दिल से एक आह ही निकाली। दरअसल इस घटना में एक पिता ने अपनी बेटी को kafan पहना दिया और कह दिया कि भाई ये बेटी आज से मेरे लिए मर चुकी है। उसने ऐसा इसलिए किया क्योंकि लड़की ने हिंदू होते हुए एक मुस्लिम लड़के से शादी कर ली थी और उसके बाद थाने में ये सब चीज़ें हुई। इसमें madhya pradesh के मंदसौर की ये घटना है और ये एक हिंदू लड़की ने यहाँ पर एक मुस्लिम दोस्त से शादी कर ली। इसके बाद वो मुंबई चली गई और इसके बाद वो अपने वकील के साथ नारगढ़ थाने में नारगढ़ थाने पहुंची और अपनी शादी के कागज़ दिखाए। इसके बाद उसके पिता को बुलाया गया जिसने थाने में ही जिंदा बेटी को kafan पहनाया और माला पहनाने के बाद हरदम के लिए रिश्ता तोड़ने की बात कह डाली। दरअसल ये मामला मंदसौर जिले के नाहरगढ़ थाना क्षेत्र का है। पिछले साल हिंदू लड़की अपने एक मुस्लिम दोस्त के साथ चली गई थी। इसके बाद उसने शादी भी कर ली। रविवार को वो नाहरगढ़ थाने में पेश हुई और उसके साथ वकील भी आया था। लड़की की शिनाख्त और चर्चा के लिए उसके पिता को थाने बुलवाया गया। यहाँ लड़की ने परिवार से बात करने से मना कर दिया। इसके बाद उसके पिता ने kafan और माला पहनाकर रिश्ते खत्म करने की बात कही। लड़की के पिता का कहना है कि मेरी बेटी कॉलेज पढ़ने जाती थी। डेढ़ साल पहले कॉलेज जाते समय वो बस स्टैंड से गायब हो गई थी। उसका अपहरण हुआ था या किसी के साथ चली गई थी, इस बारे में कुछ पता ही नहीं चल पाया। डेढ़ साल बाद वो वकील लेकर थाने आती है और अपने कागज़ दिखाए उसने। उसका फैसला ना मुझे और ना समाज को मान्य है। मैंने बेटी को मृत मानते हुए kafan पहनाकर अंतिम विदाई दी है। ये मामला जैसे ही सोशल मीडिया में आया, जैसे ही सोशल मीडिया वायरल हुआ तो मंदसौर एसपी अनुराग सुजनिया ने नाहरगढ़ थाने के एक एएसआई और दो कांस्टेबल पर कार्रवाई की। इसको लेकर एसडीओपी नरेंद्र सोलंकी ने बताया कि थाने में लड़की पर kafan डालने के मामले में लापरवाही बरतने वाले दो कांस्टेबल और एक एएसआई को लाइन अटैच कर दिया गया है। इस पूरी घटना को लेकर सोशल मीडिया पर रिएक्शंस भी सामने आ रहे हैं। उनकी तरफ भी जरा देख लेते हैं कि वहां पर लोग क्या कुछ कह रहे हैं। तो ये है वो वीडियो, मेगा अपडेट्स ने इस वीडियो को पोस्ट किया है कि viral video from Mandsaur MP in which a devastated Hindu father can be seen giving his daughter a shroud kafan after she married a Muslim boy, destroying the family lineage. इस तरह की इन्होंने पूरी बात लिखी है। इसके ऊपर हम रिएक्शंस देखें तो इन्होंने लिखा है respect and sorry for the father, I would have gifted an American tourister a suitcase twenty first century shroud with GPS attached, durable, solid and big enough. आप मतलब समझते हैं यहाँ पर भाई साहब सूटकेस देने की बात क्यों कर रहे हैं। यहाँ लिखा है सैडली ऐसी होंडा शेरनीज को एंड रेफ्रिजरेटर में ही होता है, दैट सॉल्व।
Please don't do this. Don't abandon her when she is in her most vulnerable position. She is your most precious thing. Yes, she uh, did not value your love, but you are the grown up and matured one here. Please assure her no matter what, you will protect her as a dad. ये जो एक मानसिकता है ना कि नहीं आप रहने दीजिए, माफ़ कर दीजिए, आपको उसकी ज़रूरत पड़ सकती है, कहीं ना कहीं यही तो आने वाले और लोगों को इसके लिए प्रोत्साहित करेगी कि नहीं हम तो कर लेते हैं, बाद में तो माँ बाप माफ़ कर ही देंगे। यहाँ लिखा है flip flopping Hindus only have weakened Hinduism. A grown up mature woman should have been more uh, concerned about the fragility of her aging parents. She has instead chosen to wreck her parents' old age. Shame on such children. मुझे तो लगता है सबसे पहले तो जायदाद से बेदखल करना चाहिए, जिससे कि सामने वाली पार्टी को अगर पैसे की कोई उम्मीद हो वो भी खत्म हो जाए। यहाँ लिखा है cause father knows what would happen after marrying, it's the hardest thing to do for him. Hindu शपथ लेता है संविधान मानने की, प्लास्टिक रोको देश बचाओ की, पेड़ लगाओ जग बचाओ की, सेक्युलर होने की, भाईचारे की और सैकड़ों चीज़ों की जिसके हिंदू हिंदू भला नहीं होने वाला। मुस्लिम सिर्फ एक ही चीज़ चाहते हैं, हिंदुओं का सफाया। क्या बोलो अब, अल्लाह से डरो, उसके अजाब से डरो, अल्लाह पर ईमान लाओगे तो अल्लाह तुम्हारे सारे गुनाह माफ़ कर देगा, ये इस्लाम है। ईश्वर से प्रेम करो, उसकी बनाई हर वस्तु से प्रेम करो, ईश्वर को अपने आप को सौंप दो, वो तुम्हें कहीं कहीं कोई गुनाह नहीं होने देगा, ये सनातन कहता है। Whether a Muslim boy marries a Hindu girl और a Hindu boy marries a Hindu girl, only Hindus dies, कोई भाईचारा नहीं है इनके पास। अब इसमें भाईचारे वाली बात कहाँ से आ गई? Even they wanted that love jihad becoming successful. ठीक है, कम से कम माता पिता को ये तो नहीं रहेगा कि हाँ उन्होंने कुछ गलत किया। It's really sad to see how a father who raised her daughter with all of his love, affection and hardship abandoned her family, religion and culture to marry a Muslim boy. Hindus uh, should educate their daughters about their religion and values to guard them against such traps. Hindus need to counter extremism and extremism uh, with extremism. The Muslim around are united because they are very clear as to who's uh, am and who's not. We Hindus need to be very clear about uh, who's one of us and who's not as well. Full respect to father. तो इस तरह के कई सारे रिएक्शंस हैं जो अब निकल कर सामने आ रहे हैं और जाहिर सी बात है अधिकतर लोग जो हैं यहाँ पर पिता का सपोर्ट कर रहे हैं कि नहीं उन्होंने ठीक किया है। आप लोगों का क्या कहना है इस पूरे मामले में, comment करके ज़रूर बताइएगा। मेरे इस video फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।